एंड्रोइट सीखना अब हो गया है और भी आसान क्योंकि हम लेके आते हैं हर रोज आपके लिए नितने पार्टकास्ट और आपकी तमाम तर कुईरिस का रिपलाएं तो जल्दी से कीजिए सब्सक्राइब और बच जाये हमारे चैनल का हिस्सा और हासिल कीजिए धेश सारी मालूमात ओनली ओन एंड्रोइट ब्लाइंड कैफे खुशाम दीद इंड्रोइट ब्लाइंड कैफे के चैनल पर मैं फरास एक नए पार्टकास्ट के साथ दोस्तों आज हमारा जो पार्टकास्ट है वो है और्डियो MP3 एडिटर के हावाले से इस पार्टकास्ट को शुरू करने से पहले आप सबी से रिक्वेस्ट है कि इंड्रोइट ब्लाइंड कैफे का चैनल सब्सक्राइब करें और दूसरे लोगों को भी सब्सक्राइब करवाएं तो दोस्तों MP3 आडियो एडिटर की अप्लिकेशन एंड्रोइड में बहुत ही कमाल की अप्लिकेशन है इसके थूरू हम एडिटिंग के काफी सरे काम कर सकते हैं हम इस अप्लिकेशन को चेक करते हैं यह मैंने आडियो MP3 एडिटर को ओपन कर लिया है अच्छा यह एक सबसे पहले अनलेबल बटन इसमें आता है तो इसको प्ले आल कर लेना है क्योंकि इसमें जितनी भी चीजें आडियो MP3 एडिटर में हैं वो सबकी सब एक के बाद एक यह प्ले करके दिखाएगा सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं आडियो कनवर्टर माय क्रियेशन्स यह इस एप में सारे आप्शन्स है तो हम रिकार्ड को पहले देख लेते हैं अच्छा रिकॉर्डिंग में ये है कि आप इसके जरी रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं अभी तक कोई रिकॉर्डिंग शुरू नहीं हुई 10 मिनट और 25 सिकुंड की रिकॉर्डिंग आप कर सकते हैं इस में ये रिकॉर्ड बटन इस पर डबल टैप करने से रिकॉर्डिंग शुरू होगी चुके मेरी रिकॉर्डिंग अभी चल रही है तो मैं आप लोगों को यह नहीं दिखा सकूँगा बारल आप इस तरह से करेंगे तो यह आसानी से रिकॉर्ड हो जाएगा और यहीं आपको इस तो इस तरहां से आप इसमें रिकॉर्डिंग कर सकते हैं यह देखें यह नाम देगा इसको तो नहाँ जानी से बैक कर लेते हैं अच्छा अब यह हैं ट्रेम आडियो हम इसको देखते हैं अब यह ज़ब मैंने ट्रेम आडियो पर डबल टैप किया तो उस ने सारी की सारी सांग्स की मेरे लिस्ट शो कर दी हम चेक करते हैं यहाँ आप सर्च भी करके चेक कर सकते हैं यह देखें यहां पर आप डबल टैप करेंगे तो यह कीबौर्ड शो हो गया है परा तो अभी हम इसे सर्च नहीं करते हैं यहां से आप सर्च भी कर सकते हैं अपना सॉम जो भी आप ट्रिम करना चाहते हैं ट्रिम यानि काटना जैसे मैं भी करके दिखा रहा हूं यह कीबोर्ट क्लोस कर दिया हमने जैसे यह एक फाइल है अब इसके आगे यह हर फाइल के आगे एक अनलेबबल बटन्स है इस से यह स्लेक्ट होती हम इसे स्लेक्ट करते हैं इस अनलेबल बटन पर डबल टैप करके यह हमने स्लेक्ट कर दिया आब हम देक dł Potion's यह और क्या क्या experience हैं ट्रेम आडियो डिटेल इंफो शेर डिलीट तो ट्रेम आडियो चुके हमने करनी है तो हम ट्रेम आडियो सेलेक्ट करेंगे अब यह देखिए यह ट्रेम आडियो आ गया अब यह देखिए यह सारी डिटेल यहां पर इसने आपको बताई कि यह से 15 की फाइल आपकी इस तरह से कड़ जाएगी जो डिफॉल्ट सेट हुआ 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 है तो यहां से आप इसको प्ले करके देख सकते हैं यह रिवाइंड कर सकते हैं फास्ट फारवर्ड हम इसे प्ले कर लेते हैं थोड़ा सा थोड़ा सा यह सिर्फ 15 सेकिंड की प्ले हुई है चुके यह आगे फास्ट फारवर्ड और रिवाइंड के लिए अब इसका एडिट बॉक्स डबल टैप करने से ओपन नहीं होगा यह स्टार्ट की डिवरेशन है तो यहां मैं डबल टैप और लॉंग प्रेस करूंगा तो यह देखिए अब यह जो कैंसल बटन है इससे पहले एक एडिट बॉक्स है इसको हमने नहीं चेहड़ना अब इसी के लेफ्ट स्वाइब करें हम यह सेकिंड यह सेकिंड का एडिट बॉक्स है इसमें मैं दस सेकिंड लिख देता हूँ यह हमने इसमें दस सेकिंड लिख दिया इसमें दस सेकिंड लिख दिया यह देखिए बता भी रहा है एसस यह नहीं सेकिंड लिख दिया तो हम इसमें यह तैन अब आ गया से अब यह जो सेकिंड के पहले वाला एडिट बॉक्स है यह मिनट का है तो मेरी फाइल चुके चार-पाश मिनट की है तो मैं इसमें मुख्तसर आपको करकर दिखा रहा हूँ यानि हमारी फाइल एक मिनट से शुरू हो यह देखें सबसे पहले आपको इसको किलियर करना है यह 010 यह एक मिनट और दस से किंड से मेरी फाइल रिम होगी इसे हमने नहीं शेयर ना अब हम बैक आ जाते हैं यह हमने स्टार्टिंग की डियूरेशन सेट कर दी अब इसमें ओक है अच्छा यह स्टार्टिंग की डियूरेशन सेट हो गई एक मिनट और दस सेकिंड से यह फाइल हमारी ट्रेम होगी अब कहां तक हमने ट्रेम करनी है उसके लिए जो दूसरा एंड है को मैं आपको दिखाता हूँ अब यह एंड मारकर है अब रिवाग प्लेट बटन बटन स्टार्ट 00000000 एडिट बाक्स चुंके मिलिसेकंड एडिट 0000 कैंसल बटन 000 एडिट बाक्स इसमें हम 10 लिखते हैं अच्छा वन जीरो यह 10 हो गया अब मिनट्स के एडिट बाक्स में मैंने गलती कर दी थी हमने 10 मिनट 10 सेकिंड से इसको ट्रेम करने की कोशिश की थी एतनी बड़ी फाइल तो थी नहीं इसमें जब मिनट्स लिखने हैं तो हमें फाइल के हिसाब से लिखने हैं तो अब हम 01 करेंगे यहां यह 010 अभी भी यह सही नहीं है अब यह हुआ है ठीक अब मैं से ओक्र करता है यह देखें एक मिनट और 10 सेकिंड से यह कटेगी फाइल हमारी अच्छा इसे हमने नहीं शेलना है इसमें हम तब्दीडी कर देते हैं यह हमारा जो एंड का एडिट बॉक्स है इस पर डबल टैप और लॉंग प्रेस करेंगे इसमें हमने किलियर कर देना है पहल वो जो कैंसल के बराबर वाला एडिट बॉक्स था कैंसल के साथ वाला ठीक है इसे हमने जीरो कर दिया यह सेकिंड्स है तो सिर्फ 15 सेकिंड की काट नहीं है अगर तो इसे 15 ही रहने देंगे अच्छा अब हमने इसे कहां तक काटना है एक मिनट और 10 सेकिंड से लेकर कहां तक काटना है तो हम इसे 1 मिनट और 15 सेकिंड तक काट लेते हैं तो यह 15 तो लिखा हुआ है अब जो मिनट्स का एडिट बॉक्स है यह 00 इस पे मैं 01 करता हूँ यह देखें 01 एक मिनट 10 सेकेंड से लेकर एक मिनट 15 सेकेंड तक मेरे फाइल ट्रिम हो जाएगी पाँच सेकेंड की अब हम इसे करके देखते हैं यह ट्रिम बटन अब हम इस पर कर देंगे इसे यह मुजिक ही रहने देना है इसमें फिर रिंग टून्स दिखा देता हूं में कौन-कौन से ओप्शिन्स हैं इसमें डिफॉल्ट रिंग टून्स दिफॉल्ट अलार्म नोटिफिकेशन यह सारे आप्शिन्स हैं तो हम इसे म्यूजिक कैंसिल ओके ओके करेंगे तो हमारी यह शुरू हो जाएगी हम करके कर देते हैं कि अधियों यह देखें यह होने के बाद वहीं प्ले आ गया है तो मैं इसे यहां से प्ले करके आपको लिखा देता हूं यह ट्रिम आडियो हमने सीख लिया है अब मिक्स आडियो यह जो दूसरा इसका आप्शन है हम अब इसे सीखेंगे इस पे हमने डबल टैप किया वही यह पहला इडिट बॉक्स इसमें आप सर्च कर सकते हैं तो इसमें मिक्स में यह होता है कि दो फाइलों को आप एक साथ मिक्स कर सकते हैं मैं बताता हूं यह देखेंगे मेरी एक फाइल है मैं इसे हर फाइल के आगे अनलेबल बटन चुके आ रहा होता है तो यह इसमें भी आ रहा है इसे हम डबल टैप करेंगे अब देखें मिक्स आडियो इस पर डबल टैप करेंगे बकी आगे सारे आप्शन्स होई है शेयर डिटेल तो यह हमारी एक आडियो सेलेक्ट हो गई अब हम इसे भी सेलेक्ट कर लेंगे यह अब दो फाइलें ही मिक्स होंगी दो से ज्यादा नहीं होंगी तो यह हमने कर लिया है अब हम स्टार्ट मिक्सिंग बटन लेफ्ट लेफ्ट स्वाइप करते हुए डूंडेंगे जो ही मैं इस पर डबल टैप करूंगा तो मेरी दोनों फाइलें चलने लगेंगी तो मैं थोना सा बताऊँ कि इसमें एक म्यूजिक की फाइल है जिसमें सिर्फ म्यूजिक है और एक मेरी रिकॉर्डिंग है तो अब हम इसे चेक करते हैं यह दोनों मिक्स करके चला के दिखाएगा हमें यह पहली फाइल का स्वीट गंपोल यह देखे हैं यह दूसरी फाइल का सीग कंट्रोल मैंने कम करते है मिक्स बटन लेकिन इसमें हम एक चीज़ देखते हैं यह जो बटन है इस पर डवल टैब हम कर देते हैं शॉर्टिस्ट ओडियो इसे हम स्लेक्ट कर लेते हैं यह शॉर्टिस्ट और लॉंगिस्ट को समझ लें शॉर्टिस्ट में जो फाइल दोनों फाइलों में से छोटी है दूसरी फाइल उतनी ही मिक्स होकर कड़ जाएगी और लॉंगिस्ट में जो फाइल आपकी बड़ी है वो चलती रहेगी जो छोटी फाइल है वो पले होने के बाद खतम हो जाएगी जबके बड़ी जो फाइल है वो चलती रहेगी तो अब मैंने चुंके अपने रिकॉर्डिंग के हिसाब से ये म्यूजिक वाली मेरी फाइल बड़ी थी तो इसलिए मैंने शॉर्टिस्ट स्लेक किया वो जो बटन आया था उसके बाद वो चुके फाइल प्ले हो रही थी तो मैंने आप्शन्स स्लेक कर लिए है उसके बाद हमने जब मिक्स पर डबल टैप किया शॉर्टिस्ट सेट करने के बाद तो उसने फाइल नेम कहा फाइल नेम आप अपनी मरजी से कुछ भी दे सकते हैं फिर ड्रॉप डाउन लिस्ट में म्यूजिक तो उसे हमने नहीं चेड़ा तो ये खुद ही फाइल नेम अपना दे दे से फिर हमने जब ओके गिया तो ये मिक्सिंग हमारी शुरू हो गई अब हम इसे यहां से प्ले नहीं करेंगे क्योंकि ये एक के बाद एक फाइल प्ले होगी तो फिर वही प्रॉब्लम आएगी लहाजा मैं इसे बैक कर देता हूँ अब हम मिक्स आडियो में लॉंगिस्ट करके देखते हैं फिर मैं दोनों फाइलों को एक साथ प्ले करके आप उनों को दिखाऊंगा हम वही वही फाइलें स्लेक्ट करेंगे ये देखें ये वही वही फाइल होगी मिक्स आडियो मिक्स आडियो स्टार्ट मिक्सिंग ये लेफ्ट स्वाइब करेंगे तो ये स्टार्ट मिक्सिंग मिलेगा ग educ स्टार्ट बेयो स्टार्ट मिक्सिंग अड़ी वे ये ढ़ ए स्टार्ट मिक्सिंग अविट conductor बेबरो मिक्सिंग अगा ये विफ जल्डёзी contrôl यह वो वाली हमारी audio mixing है जो हमने अभी की है मैं आप लोगों को दिखा दू अगर तो अब हम इसे प्ले नहीं करते प्ले हम इसे बाद में करेंगे देखें यह हमारी trim audio है जो हमने अभी trim की थी मिक्स यह देखें यह इसको मैंने mix अब पहली फाइल दो सीक कंट्रोल आ रहे होते हैं वालियम में तो पहली फाइल का वालियम आपने कितना रखना है सीक कंट्रोल में आप सीक कंट्रोल बढ़ा सकते हैं वालियम अप और डाउन से और दूसरी फाइल का आपने सीख कंट्रोल क्या रखना है या आप वालियम अप और डाउन से कर सकते है या आपको दिखाएगा भी कितना कितना हुआ फिर अपने साथ मिख साथ मिख सकते है यह लॉंगिस्ट प्रॉब हम स्लेक्ट कर लेते हैं यह देखें दोनों फाइल है यह वालियम बताया है इसमें यह मिक्स म्यूजिक अब यह मैंने एक शॉर्टिस्ट मिक्स की यानि जितनी मेरी छोटी फाइल है दूसरी फाइल भी उसके मताबक छोटी हो जाए और दूसरी मैंने लॉंगिस्ट मिक्स की यानि जो मेरी बड़ी फाइल है वो चलती रहे छोटी फाइल मेरी चलने के बाद खत्म हो जाए तो यह फर्क आपको समझाना है तो यह अब हम देखते हैं यह थोड़ी सी देर लग जाएगी यह परसंटेज भी आपको बताएगा तो दोस्तो इस एप्लिकेशन में जो वालियम्स आ रहे होते हैं उसमें दो सी कंट्रोल आ रहे होते हैं तो इसे आप डबल टैब और लॉंग प्रेस करके शायद नहीं कर सकते हैं इसे वालियम अप और डाउन से कर सकते हैं हाँ अगर आप सी कंट्रोल पे जब आपका करसर हो तो आप डबल टैब और लॉंग प्रेस करें और फिंगर हटाएं ना बलके दर दर करें तो सी कंट्रॉल काम और बढ़ेगा तो इसे आप करके देख लीजिएगा तो अब हम देखते हैं इसको ये 62% हुई है चुके ये लॉंग फाइल प्ले होगी पूरी तो इसलिए ये मिक्सिंग में थोड़ा सा टाइम लग रहा है अच्छा इसमें जो माय क्रियेशन का आप्शन है उसमें भी कुछ खास नहीं है उसमें जो जो फाइलें MP3 आडियो एडिटर से आपने बनाई है ट्रिम की हैं मिक्स की हैं कनवर्ट की हैं रिकॉर्ड की हैं वो सब की सब उसके अंदर शो होंगी लहाजा इसके बाद हम उसे ही देख लेते हैं ये देखें ये मिक्स होने के बाद प्ले का आगया है मगर मैं इसे यहां से प्ले नहीं करूँगा अच्छ आडियो ये सारी फाइले मैं आपको प्ले करके दिखा दूँगा नो जब हम पहले की यह मर्चिंग भी देख लेते हैं, यह एक के बाद दूसरी फाइल कि लेँडुक्ड बद्री हुर्द है औरने हम इसे आप्शन देखते हैं एड और्डियो इसपे डबल टैप करेंगे हम अच्छे देखें इसमें लेबल बटन नहीं आ रहा है इस पर हम डबल टैप करेंगे यह हमारी एडिंग मर्ज लिस्ट यस इस पर डबल टैप कर देंगे तो यह पहला सॉंग हमारा एड हो गया मर्ज होने के लिए अब हम एड और्डियो यह इसे हम ले ले लेते हैं चले यह इस तरह से जितने भी आप एड करना चाहें मतलब पहले कौन सी फाइल हो फिर उसके बाद कौन सी फाइल चले फिर उसके बाद कौन सी फाइल चले इस तरह से आप इसे कर सके हैं यहां से आप इसको करेंगे तो सबके सब लिस्ट क्लियर हो जाएगी यह देखिए हमें इसने बताया कि पहली फाइल आपने यह एड की है दूसरी फाइल आपकी यह है इसे नहीं छेड़ना है क्योंकि यह इसमें कुछ नहीं है यह आपको बताता है कि आप यह देखें यह देखें यह देखें यूज एज वही ड्रॉप डाउन लिस्ट म्यूजिक कैंसल ओके ओके कर देंगे 3% यह परसंटेज चली है तो इस तरह से आपकी जितनी भी फाइलें हैं मर्जिंग के लिए वो आप मर्ज कर सकते हैं मर्जिंग में कोई लिमिट नहीं है 2, 3, 4, कमसकम 2 तो होनी चाहिए इसका तरीका यह है कि एक फाइल जो सबसे पहले आप चाहते हैं उसे सबसे पहले स्लेक्ट करेंगे फिर उसके बाद जो फाइल आप चाहते हैं कि इसके बाद ये प्ले हो उसे उसके बाद स्लेक्ट करेंगे फिर तीसरी फाइल काभी ही सिलसला रहेगा तो इस तरह जितनी भी फाइलें आप ने स्लेक्ट कर लक्र लीं वो add audio में जाकर के हर फाइल के आगे add audio आएगा तो add audio उसे वो आप से पूछेगा add 이러ks मर्ज लिस्ट उसे आप okay कर देंगे double tap कर देंगे तो वो add हो जाएगी उसके बाद फिर सारा process हमने किया है तो ये हमारा हो गया है चुँके मैं इसे यहां से play नहीं करूँगा ये देखें ये इसने हमें लोकेशन बताई ये play का भी है ये जितने भी हैं सबके सब इंस्टाल्ड है इनको हमने ही छेटते टैग एडिटर में कुछ भी नहीं है टैग एडिटर में ये है कि आप कोई भी फाइल सेलेक्ट करके उसका artist name, album name और उसकी जो सारी details हैं वो आप इसे लिख सकते हैं जैसे हम एक करके देख लेते हैं मैं इसी को ले लेता हूँ टैग एडिटर ये देखे हैं वाइस रिकॉर्डर इसमें मैं अपना दे सकता हूँ एल्बम एडिट बॉक्स ये अपनी मर्जी से आप सब कुछ ये सब अपनी मर्जी से आप लिख सकते हैं ये ये इसे सेव करेंगे तो ये जो जो आपने लिख कर इसे सेव किया होगा तो ये सेव हो जाएगा तो इसे हम फिलाल नहीं करते रिकॉर्ड आडियो कनवर्टर MP3 ही फाइल इसमें कनवर्ट होगी हम एक करके देख लेते हैं इसे करके देख लेते हैं आडियो कनवर्टर ये ड्रॉप डाउन लिस्ट में MP3 है इस पर डबल टैप करके देख लेते हैं और कौन कौन से हैं ये फॉर्मेट्स हैं मैं इसे फॉर्मेट्स हैं मैं इसे फॉर्मेट्स में चले ले जाता हूं तो हम इसे 32 बिट्स पर ही कनवर्ट करके देख लेते हैं ये हमारी कनवर्टिंग शुरू हो गई है ये तमाम की तमाम फाइल है आपको अपने फाइल में एक आडियो एडिटर फोल्डर बनेगा उसके अंदर मर्ज एक फोल्डर होगा उसके अंदर जितनी भी फाइलें आपने इसके थूरू मर्ज की हैं वो मिलेंगी और इसके पाद एक मिक्स का फोल्डर होगा जितनी फाइलें आपने मिक्स की हैं वो उस फोल्डर में आपको मिल जाएंगी और ट्रेम का भी एक फोल्डर होगा जितनी फाइलें आपने ट्रेम की हैं आपको ट्रेम में मिलेंगी कन्वर्टर के हवाले से भी एक फोल्डर होगा जितनी फाइलें आपने कन्वर्ट की हैं वो आपको उसमें मिलेंगी tag editor का एक folder बनेगा जो के audio editor folder के अंदर होगा तो यानि जो file ने आपने जिस तरहां से convert की है मर्च की है, mix की है या tag editor के थुरू से save की है वो सब कसब इसमें आएगा folders मुख्यूर्ड बन जाएंगे और हर folder के अंदर वो file न आपको मिलेंगी वो मैं अभी दिखाऊंगा ये 68% हो गया है कनवट तो यहां से हम प्ले नहीं करेंगे क्योंकि यहां से जब भी आप प्ले करेंगे तो आपको पॉस करना भी मुश्किल है इसके लिए फिर यह है कि नोटिफिकेशन में जाने के बाद अगर आप एक फाइल को प्ले कर लें और उसे पॉस करना चाहते हैं तो नोटिफिकेशन में जाएए नोटिफिकेशन में जाने के बाद चार बटन आ रहे होते हैं उसमें से दूसरा वाला जो बटन है उसे डबल टैप करेंगे तो वो पॉस हो जाएगी अच्छा ये नोटिफिकेशन में भी कोई ये शो होती रहती है तो इसे खतम करने का तरीका भी मैं बताता जलू कि नोटिफिकेशन में जाने के बाद अगर ये शो होता रहे और ना हटे तो आखरी जो बटन हैगा उस पह आभ डबल टैप करेंगे तो ये नोटिफिकेशन से दूर हो जाएगा अच्छा हर फाइल के खतम हो जाने के बाद जिस तरह कोई फाइल मर्च कर रहे हैं हो गई है convert कर रहे हैं तो हो गई है तो वो notification में audio created ये भी दिखाएगा अब हम इसे देख लेते हैं हम इसे यहां से play नहीं कर रहा है ये my creations भी देख लेते हैं ये देखें ट्रिम्ड मर्ज्ट मिक्स्ट कनवर्टिड आडियो टैग एडिटर रिकॉर्डिंग्स अच्छा अब इसके बाद जो है वो मेरी फाइलें शो होना शुरू हो गई है ये देखें ये ट्रिम में ये दो ही फाइलें हैं तो ये दोनों एक साथ प्ले हो जाएंगी लहाज़ा हम इसे अब तो दोस्तों ये है MP3 आडियो एडिटर के कमालात इसमें आप मर्ज्ट कर सकते हैं मिक्स कर सकते हैं अब हम अपनी तमाम फाइलों को देख लेते हैं कोई भी फाइल में नहीं आप यूज कर रहे हैं तो उसमें जाएए ये आडियो एडिटर कटर ये फूल्डर बना है ये देखें अब मेरे पास ये जो मेड़े डेटर चेंज है ये है वो टैग एडिटर मर्ज्ट फॉर्मैट कनवर्जन ये इसमें आपको कनवर्टिंग मिलेगी तो हम पहरे अब अब यहां से हम अपनी फाइलें प्ले करके देखते हैं फॉर्मैट कनवर्जन एंद लिस्ट आउड अव लिस्ट और अव लिस्ट आउड अव लिस्ट एड़र्माजस्टरियो लव मोबल रिडिक टन एफ्माट के देखें वह हमने एंफ़ोरे में जो कनवर्ट की थी मैं इसे प्ले करके दिखा देता हूँ तो यह हमारी कनवर्टिंग फाइल हमें यहां मेंगी मर्ज में हमने जो फाइल मर्ज की थी उसे हम देख लेते हैं अब लिस्ट एवर्ट मट अप्लेबल बद एवर्ट माई इस़ड्रियो लव मोबलरी तो दोस्तों इनरॉड ब्लैंड काफे का चैनल आपके लिए ने ने बाटकास्ट लेकर को आता है इस पर मैंने इसके बाद एक मेजिक मिक्स किया था अब ये रिकार्डिंग चार रही है और दूसरे लोगों को भी सब्सक्राइब करवाईए यह हम पूरा इसे देते हैं इसके बाद दूसरी फाइल खुद भुद खुद चलेगी तमामी हजरात इस ग्रुप को जॉइन करें शुक्रिया यह मेरी रिकार्डिंग खतम हो गई यह देखें और यह हमारी दूसरी फाइल यह हमारी दूसरी फाइल उसके बाद प्ले हो गई यह इसके बाद मैंने मर्च कर दिया था तो यह एक फाइल खतम होते ही दूसरी प्ले हो गई अच्छा यह ट्रिम्ड है जो हमने फाइल ट्रिम्ड की थी पांच सेकेंड की इसमें वो मिल जाएगी हम इसमें और भी हैं लेकिन मैं यह देखें अब हम इसे देखते हैं यह देखें यह हमारी वो जो ट्रिम्ड थी यह इसमें आ गई इसमें तो मैंने आपको बता दिया था कि इसमें कोई रिकॉर्डिंग करेंगे तो वो इसमें आएगी यह दो आएगी यह दोस्तो यह देखें आएगी वैसे फिक्षैनल अगिल्य है फित्वी ट्राइस बास बटन 19% C-Control अब्लो सट्क्राइस की आफ एक वसे बास ट्राइस प्राइस मेल्स बास बास बटनी हैं बोल्स नहराइस कर दो 習ड़ाे दोल्ड़ा बास बेस्ट में 50404.993.992. यह देखें वो जो शॉर्टिस्ट वाली फाइल थी हमारी जो ही मेरी छोटी फाइल खतम होगी तो म्यूजिक भी खुद बखुद बंद हो गया लेकिन जो लॉंगिस्ट है उसमें मेरी फाइल खतम होने के बाद म्यूजिक चलता रहेगा हम इसे देखते हैं तो शचिव बिएब्स देखते हैं मेब्स देखते हैं जो आफ के चैनल यह प सब्रेखते हैं तो ये देखिए ये मुझे लगता है रिकॉर्डिंग के दौरान कोई प्रॉब्लम हुई है जिसकी वज़ा से ये वो ठीक तरह से वो नहीं हुआ बारहल इसमें ये होता है कि शॉर्टिस्ट में आपकी जो छोटी फाइल है उसके मताबक ये जो बड़ी फाइल है वो उतनी ही कड़ जाएगी ट्रिम हो जाएगी अच्छा अगर कुछ भी ना करें डारेक्ट इसे मिक्स कर दें तो फिर भी यही होगा मतलब ना आपने शॉर्टिस्ट लिया ना लॉंगिस्ट लिया कुछ भी नहीं किया उसे वैक्स ही मिक्स कर दिया तो जो छोटी फाइल है बड़ी फाइल उसके मताबक कर जाएगी यानि उस जितनी ही हो जाएगी दस सेकेंड की अगर आपकी छोटी फाइल है तो दस सेकेंड की ही बड़ी फाइल कर जाएगी तो मिक्स हो जाएगी लेकिन लॉगिस्ट को अगर आप स्लेक्ट करेंगे तो जो बड़ी बारी फाइल है वो प्ले होती रहेगी छोटी फाइल दस सेकंड की प्ले होने के बाद खतम हो जाएगी बड़ी फाइल चलती रहेगी अब चूंकि यह हमने किया नहीं था वो टैग एडिटर में इंजा करके क्योंकि वो एल्बम आर्टिस्ट यह ज़्यादा जो यह फीचर है यह देखने वालों के लिए बारन मैंने आपको दिखा दिया है तो दोस्तों यह MP3 Audio Editor का पॉडकास्ट आप Android Blind Cafe के चैनल पर सुन रहे थे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि Android Blind Cafe का चैनल सबस्क्राइब करें और दूसरों को भी सबस्क्राइब करवाएं और इस पॉडकास्ट के मताविक जो चीज इसमें ना समझ में आई हो वो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं हमारा वाटसप पर भी Android Blind Cafe का एक ग्रूप है उसे आप जोईन कर सकते हैं तो दोस्तों इसी के साथ किसी नए पॉडकास्ट के साथ आपसे मिलेंगे Android सीखना अब हो गया है और भी असान क्योंकि हम लेके आते हैं हर रोज आपके लिए नितने पार्कास्ट और आपकी तमाम तर कुई रिसका रिपलाएं तो जल्दी से कीजिए सब्सक्राइब और बद जाए हमारे चैनल का हिस्सा और हासिल कीजिए धेर सारी मालुमात ओनली ओन एंडराइड ब्लाइंड कैफे